आयोध्या में प्रभू राम दला अपने मूल इस्थान पर विराजमान हो गए हैं। पांच सो वर्षों के इंतिजार के बाद आयोध्या में प्रभू राम दला भव्य और दिव्य भवन में विराजमान हो गए। मुकेश अमबानी भी अपने परिवार समेथ इस पल के गवाह बने। अमबानी परिवार ने हाथ जोड़कर भगवान श्री राम का आशिरवाद लिया। इस दौरान आरायल के चेर्मेन मुकेश अंबानी ने कहा कि भगवान श्री राम आ रहे हैं, पूरा देश दिवाली मना रहा है प्राण प्रतिष्ठा के महा समारोह में रिलाइंस जियो के चेर्मेन आकाश अंबानी पतनी श्लोका के साथ राम मंदर में मौजूद थे साथ ही छोटे बेटे अनंद अंबानी और उनकी मंगेतर राधी का मर्चंट भी मौजूद थी इस मौके पर पती आनंद पिरामल के साथ पहुची ईशा अंबानी भी बेहत खुश दिखाए दी इशा अंबानी ने रामलला की प्राण प्रतिशा में शामिल होने को अपने जीवन का सबसे खास दिन बताया कारिक्रम के दोरान अंबानी परिवार खासा उचसाहित नजर आया रामलला के दर्शन के बाद आरायल चेर्मेन मुकेश अंबानी ने राममंदिर तीर्थ ट्रस्ट को 2 करोड 51 लाख रुपए के दान दिये श्री राम की भक्ती में लीन अंबानी परिवार ने एक दिन पहले से ही मुंबई में अपनी निवास एंटीलिया को राममय बना रखा था पूरी बिल्डिंग राम के रंग में जगमगाती हुई नजर आई इतना ही नहीं अमबानी परिवार की ओर से मुंबई में अन्य सेवा का भी आयोजन किया गया था जिसमें बड़ी संख्या में लोगों ने प्रसाद ग्रहन किया राम लिला के आने की खुशी में अमबानी परिवार इस कदर खुश था कि प्राण प्रतिष्ठा के दिन 22 जन्वरी को रिलाइस इंडस्ट्रीज के सभी ओफिसेज में एक दिन के छुट्टी घोशित की गई थी ब्यूरो रिपॉर्ट न्यूज एटी